आज के केस का नाम है एक चतुर चोर एक बरसाती रात में जासुस मेहुल एक चोर का पीछा कर रहा था चोर तेज निकला और मेहुल की आँखों से ओजल हो गया चोर एक इसकूल में जाकर छिप गया चोर ने नकाब पहना था इसलिए मेहूल उसका चेरा नहीं देख सका मेहूल जब स्कूल पहुचा तो उसे वहां तीन लोग मिले पूस्ताच करने पर तीनों ने शोर होने से इंकार किया और कहा कि वह तीनों सुबह से स्कूल की लाइबरेरी में पढ़ाई कर रहे थे क्या आप बता सकते हैं इनमें से कौन चोर हैं ऑप्शन बी चोर है बरसाथ में दौरता हुआ स्कूल में पहुचा था इसलिए उसकी पैंट से पानी टपक रहा था हमारा अगला केस है मौलिक्ता का प्रमान मैट की पत्नी घर से लापता हो गई थी उसे एक संदेश मिलता है अपनी पत्नी वापस चाते हो तो 10 लाक रुपे लेकर पुराने गोडाउन में पहुचो मैट रुपियों का इंजज़ाम करके बताई जगा पर पहुच जाता है अपारण करता ने मैट को कहा कि इन में से तीनों में से एक आपकी पत्नी है मैं आपको एक मौका देता हूँ अपनी पत्नी को पहचान कर ले जाओ अने था उसे हमेशा के लिए खोदोगे आपके अनुसार मैट की पत्नी कौन है आपके लिए ओप्शन है A, B, C मैट की पत्नी के सीने पर तिल है जो A के B है यही आपका उत्तर है के ने जासुस मेहुल को बुलाया और कहा कि सैलीन के हत्या हो गई है मेहुल तूरन गटना इस तल पर पौस्ता है मेहुल तीन लोगों को संदिक पाता है और उन से पूस्ताश करता है नौकरानी मैंने दोपेर में ही अपना काम निपटा चुकी थी और जब मैं घर जा रही थी तब सेलीन ने दरवाजा बंद किया सेलीन कभी भी दरवाजा खुला नहीं रखती ही थी और सर्ज आज सुभा उसकी अपनी रूमेट के साथ लाई हुई थी रूमेट हाँ सर मेरी उसके साथ लाई हुई थी और मैं अपने दोस्त के घर चली गई थी और आपका कॉल आने के बाद मैं यहाँ पर वापस आई केन, मुझे सेलीन का कॉल आया था कि उसकी रूमेट के साथ लाई हुई है मैं उसको मिलने आया था पर यहाँ आने पर मुझे उसका मिर्थ शरीर मिला है तीनों के ब्यान सुनने के बाद क्या बता सकते हाथ यारा कौन है सेलिन हमेशा दरवाजा बंद रखती थी तो केन अंदर कैसे आया केन के लिए दरवाजा सेलिन नहीं खोला होगा अगर वीडियो पसंद आयो तो काइनली लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और सेर कीजिए हमारे चैनल को ताके हम इस तरिके की वीडियो आपके लिए लाते रहे हैं धन्यवाद